घर्षण के लाभ। घर्षण लाभदायक भी है और हानिकारक भी। हम चल पाते हैं क्योंकि घर्षण हमें फिसलने से बचाता है। जब हम धरती को अपने पांवों से धक्का देते हैं तो घर्षण धक्के को आगे प्रतिक्रिया देता है और हमें आगे धकेल देता है। हम लिखने में सक्षम हैं क्योंकि कलम की नोक और कागज़ के बीच घर्षण है। माचिस जलाना घर्षण का एक अन्य उपयोगी प्रयोग है। जब हम माचिस की तीली को माचिस के डिब्बे के खुरदरे भाग पर रगड़ते हैं तो उनके बीच के घर्षण से ऊष्मा उत्पन्न होती है।